तो दोस्तों, चाइना के J-20 एयरक्राफ्टों को लेकर एक्सपर्टों के अंदर अलग अलग तरीके के धारणा है। जहाँ पे चाइना इन एयरक्राफ्टों को एक स्टेल्थ fifth generation का एयरक्राफ्ट कहते हैं तो दुनिया में कई ऐसे एक्सपर्ट है जो चाइना के इन बातों को या फिर कहे तो चाइना के इन दावों को सिरे से नकार देते हैं। दोस्तों, एक्सपर्टों के अलग अलग तथ्य है जो चाइना के इन एयरक्राफ्टों को कई बार एक्सपोज कर चुका है, पर इस बार Zhuhai Air Show में चाइना की तरफ से इन एयरक्राफ्टों के एक अपग्रेडेड वर्जन को दुनिया के सामने लाके अपने दावे को पक्का करने का भी प्रयास चलाया गया। रिपोर्टों के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों को चाइना की तरफ से J-20B के नाम से एयर शो में लाया गया और चाइना का ये भी दावा था कि ये हैवी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है। पर फिर से एक बार एक्सपर्टों की तरफ से चाइना के इन दावे को नकारते हुए इन एयरक्राफ्टों के भी खामियां को दुनिया के सामने खोल के रख दिया गया। और दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि J-20B को लेके चाइना का जो प्रयास था वो किस तरीके से धराशायी हो गया और कैसे एक्सपर्टों की तरफ से J-20B के भी खामियों को खोल के सामने रखा गया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, Zhuhai Air Show में चाइना की तरफ से J-20B नामक एक एयरक्राफ्ट को सामने लाने के साथ साथ मैन्युफैक्चररों की तरफ से एयरक्राफ्ट के स्पेसिफिकेशन के स्वरूप एक fifth generation के हैवी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का टैग लगाया गया था। पर दोस्तों, चाइना के एक्सपर्टों के अलावा अन्य देशों में भी कई मिलिट्री एक्सपर्ट है और उनके द्वारा चाइना के इन एयरक्राफ्टों को लेके अपना अलग अलग थिंकिंग है। और दोस्तों, कई ऐसे फॉरेन एक्सपर्ट है जो ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुके हैं कि चाइना का ये जो J-20 एयरक्राफ्ट है ये fifth generation के एयरक्राफ्ट के मापदंड में सही तरीके से फिट नहीं होता। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के स्टेल्थ फैक्टर तो अब तक एक बड़ा सवाल का कारण बना हुआ था, लेकिन इस बार जब एयरक्राफ्टों को Zhuhai Air Show में कई सारे पब्लिक के सामने या फिर कहे तो कई सारे एक्सपर्टों के सामने लाया गया तो एक्सपर्टों की तरफ से ये साफ साफ बता दिया गया कि कैसे ये एयरक्राफ्ट बाकी एयरक्राफ्टों के दौर से पूरा पूरी बिछड़ चुका है। दोस्तों, Zhuhai Air Show में प्रदर्शित J-20 एयरक्राफ्टों को लेके वेस्टर्न एक्सपर्टों के तरफ से कई तरीके के ऐसे तथ्यों को रखा गया है जो अब उन एक्सपर्टों के अंदर भी सवालों का कारण बन रहा है जो इन एयरक्राफ्टों को अब तक fifth generation के एयरक्राफ्टों के दर्जे पे रखे थे। और अब इसके साथ साथ J-20 के ऊपर भी एक क्वेश्चन मार्क आ चुका है कि क्या ये सच में एक fifth generation के एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, एक अमेरिकन एक्सपर्ट के तरफ से पॉइंट आउट करते हुए बताया गया है कि अगर J-20 एयरक्राफ्ट stealth coating के लिए नहीं है तो इसे फोर प्लस प्लस जनरेशन के एक बेहतरीन एयरक्राफ्ट का दर्जा दिया जा सकता है। दूसरी तरफ एक्सपर्ट की तरफ से ये भी बताया गया है कि ये एयरक्राफ्ट एक सुपर मैन्यूवरेबल एयरक्राफ्ट नहीं है, जो कि एयर शो के दरमियान ही पता चला। और जब ये एयरक्राफ्ट एयर शो के दरमियान परफॉर्मेंस कर भी रहा था तब भी ये परफॉर्मेंस इतना सेटिस्फैक्टरी नहीं था। जब एयरक्राफ्ट के तरफ से एयर शो में मैन्यूवरेबिलिटी को दिखाया जा रहा था तब भी एक्सपर्ट का कहना है कि वो इतना बेहतरीन तरीके से प्रदर्शित नहीं हो पा रहा था। इवन उनका तो ये भी कहना था कि एयरक्राफ्ट के फिटनेस लेवल सही नहीं था, खास करके उस समय जब एयरक्राफ्ट को कुछ कॉम्प्लेक्स एरोबेटिक्स दिखाना था। दोस्तों, वेस्टर्न एक्सपर्टों की तरफ से एयर शो के बाद ये भी बताया गया है कि एयर शो के दरमियान एयरक्राफ्ट को एक कम पावरफुल एयरक्राफ्ट के रूप में ही देखा जा रहा था। इवन जब एयरक्राफ्ट द्वारा एरोबेटिक्स को परफॉर्म किया जा रहा था, तब भी साफ साफ पता चल रहा था कि ये जो एयरक्राफ्ट है, ये इस मामले में काफी दुर्बल है। और एयर शो के दरमियान कभी भी ऐसे नहीं लगा कि ये जो एयरक्राफ्ट है, ये एक हाईली मैन्यूवरेबल एयरक्राफ्ट है, क्योंकि एक हाईली मैन्यूवरेबल एयरक्राफ्ट के लिए एयरक्राफ्ट को फुर्तीला होना चाहिए। और दोस्तों शायद इसी कारण से ये जो एयरक्राफ्ट है, ये अपने उड़ान के दरमियान पब्लिक के अटेंशन को भी गेन नहीं कर पा रहा था। इवन दोस्तों एक्सपर्ट का यह भी कहना था कि flight demonstration के दरमियान J-20 एयरक्राफ्टों के द्वारा बहुत ही कम पेलोड को कैरी किया गया। इवन इस दरमियान एयरक्राफ्ट में किसी तरीके का कोई भी मिसाइल नहीं था। और दोस्तों फिर भी एयरक्राफ्ट के परफॉर्मेंस इतना बेहतरीन नहीं था, तो क्या ये माना जाए कि ये जो एयरक्राफ्ट है इसमें इनफ पावर नहीं है। हालांकि एक्सपर्ट के तरफ से ये भी बताया गया है कि J-20 एयरक्राफ्टों को लेके ऐसे एरोबेटिक्स को चुना गया है ताकि एयरक्राफ्ट के परफॉर्मेंस के बारे में या फिर एयरक्राफ्ट के वीकनेस के बारे में दुनिया को पता ना चले। दूसरी तरफ एयरक्राफ्ट में न्यूनतम पेलोड को भी रखा गया है ताकि इसके डिसएडवांटेज को छुपाया जा सके, लेकिन इसे छुपाना भी चाइना के लिए पॉसिबल ना हुआ। दोस्तों किसी भी एयरक्राफ्ट को fifth geenration के होने के लिए एक ऐसे इंजन का आवश्यकता होता है जिसे एरोनॉटिक्स के लैंग्वेज में fifth geenration के इंजन कहा जाता है। बेसिकली ये इंजन इतना कैपेबल होना चाहिए कि ये अपने इंफ्रारेड सिग्नेचर को छुपा सके और साथ ही साथ एयरक्राफ्ट को एक सुपर क्रूजर रफ्तार दे सके, वो भी बिना आफ्टर बर्निंग का इस्तेमाल करते हुए। दोस्तों अगर देखा जाए तो Zhuhai Air Show में चाइना की तरफ से एयरक्राफ्ट को लेकर काफी अधिक एडवर्टाइजमेंट किया गया, लेकिन अगर एडवर्टाइजमेंट के मुकाबले चाइना के द्वारा एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले इंजन के ऊपर अधिक ध्यान दिया जाता तो शायद चाइना को इतना बड़े फजीहत का सामना ना करना पड़ता। एक्सपर्ट का यह भी कहना है कि चाइना के द्वारा J-20 में कुछ ऐसे इंजनों को इस्तेमाल किया गया है जो एयरक्राफ्टों को फ्लाई तो करा सकता है, लेकिन इतना थ्रस्ट नहीं देता है कि ये एक बेसिक मैन्यूवर कर सके। और दोस्तों इस वजह से एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि चाइना की तरफ से जबरदस्ती तो इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल कर लिया गया है, लेकिन इन एयरक्राफ्टों को अभी भी सुधार के लिए इंतजार करना पड़ेगा। इवन अगर चाइना की तरफ से इसे सुधारने का इरादा रखा जाता है तो इससे एक फुल्ली मैन्यूवरेबल एयरक्राफ्ट बनाने के लिए चाइना को और कई साल इंतजार करना पड़ सकता है। इवन दोस्तों कुछ एक्सपर्टों का तो ये भी मानना है कि इन एयरक्राफ्टों को एक fifth geenration के एयरक्राफ्ट बनाने के लिए चाइना को अभी भी कई मशक्कत करना है और इसके लिए एयरक्राफ्टों के डिजाइन में पूरा पूरी तब्दीली लाना पड़ेगा। जबकि कुछ एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि इन एयरक्राफ्टों के डिजाइन में चाहे कितना भी तब्दीली लाया जाए, ये fifth geenration के एयरक्राफ्ट नहीं बन सकता है और इस कारण चाइना को इन एयरक्राफ्टों को ऐसे ही छोड़ के कोई नया एयरक्राफ्टों के तरफ ध्यान देना चाहिए। जबकि दोस्तों आपको ध्यान में यह भी रखना चाहिए कि इस बार जो Zhuhai Air Show में एयरक्राफ्ट का प्रदर्शन किया गया था, जिसे लेकर एक्सपर्टों की तरफ से इस तरीके के बयान आ रहा है, वो असल में J-20 एयरक्राफ्टों के अपग्रेडेड वर्जन है। मतलब अब तक चाइना के बेड़े में जिन एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया है उससे काफी अधिक बदला हुआ एक ऐसा एयरक्राफ्ट जिसे J-20B कहा जा रहा है। रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि चाइना के द्वारा इन एयरक्राफ्टों में अपग्रेशन के स्वरूप इंटरनल ओपन बे के आकार को बड़ा किया गया है ताकि इसमें आकार में बड़ा और ज़्यादा रेंज के हथियारों को रखा जा सके। पर इससे एयरक्राफ्टों को एक नया डिसएडवांटेज का सामना करना पड़ रहा है जो कि एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेडियस है। रिपोर्ट के मुताबिक इंटरनल वेपन बे के आकार को बड़ा करने के लिए चाइना के तरफ़ से एयरक्राफ्ट में जो इंटरनल फ्यूल टैंक है उसके आकार को छोटा किया गया, जिससे एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेडियस करीब करीब सात परसेंट घट गया है। दोस्तों J-20 एयरक्राफ्ट हो या Zhuhai Air Show हो, इसे लेके चाइना के मीडिया में काफ़ी अधिक प्रोपागंडा किया गया है। इवन चाइनीज़ मीडिया में तो ये भी दावा किया जाने लगा है कि इस साल के Zhuhai Air Show J twenty एयरक्राफ्टों के लिए ऐसा लास्ट एयर शो है जहाँ पे इन एयरक्राफ्टों को चाइना के द्वारा इंडिजीनियसली बनाया हुआ डब्ल्यू एस फिफ्टीन इंजनों के इस्तेमाल ना करके प्रदर्शित किया गया है। मतलब चाइना के एक्सपर्ट का या फिर कहने तो चाइना के मीडिया का ये दावा है कि नेक्स्ट किसी भी एयर शो में चाइना के तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों में डब्ल्यू एस फिफ्टीन इंजनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। और दोस्तों, इन इंजनों के बातों को लेके भी एक तरीके से वेस्टर्न एक्सपर्टों के तरफ़ से चाइना के मीडिया या फिर कहे तो चाइना के एक्सपर्टों का मज़ाक भी उड़ाया गया। उनके द्वारा एक तरीके से मज़ाक उड़ाते हुए ये बताया गया है कि चाइना के द्वारा वेस्टर्न कंट्री के या फिर कहे तो अन्य देशों के टेक्नोलॉजी को कॉपी करना तो आता है, लेकिन चाइना अब तक यह समझ नहीं पाया कि कैसे मेटल को मेल्ट किया जाता है और कैसे मेटल को प्रोसेस किया जाता है। मतलब सब कुछ खाली कॉपी करने से नहीं होता है और इसके लिए नॉलेज का भी आवश्यकता है और चाइना के पास फ़िलहाल इस तरीके का नॉलेज नहीं है कि वो एक fifth geenration के एडवांस इंजन का निर्माण कर सके। चाइना के एक्सपर्टों के तरफ़ से ये भी दावा किया जा रहा है कि इस साल के अंत तक चाइना के J-20 एयरक्राफ्टों के लिए निर्माण किए जाने वाले इंजनों के जो मुश्किलें हैं, उसे सॉल्व कर लिया जाएगा। इवन हाल ही में चाइना के एक्सपर्ट की तरफ़ से ये भी दावा किया गया है कि इंजन के जो थ्रस्ट घट जाने का इशू है या फिर कहे तो ऑपरेशन के समय टेम्परेचर बढ़ने के वजह से इंजनों में जो मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, वो एक तरीके से चाइना के इंजीनियरों के द्वारा सॉल्व कर लिया गया है। पर इंटरनेशनल एक्सपर्टों के तरफ़ से चाइना के J-20 एयरक्राफ्टों को लेकर कई तरीके के सवाल उठाया गया और ये भी बताया गया है कि एयरक्राफ्टों में कैसे तरीके के वीकनेस है। इवन इस वजह से अब चाइना के इन एयरक्राफ्टों को एक fifth geenration के एयरक्राफ्टों में गिना जाए कि नहीं जाए, उसे लेके भी चर्चा हो रहा है। दोस्तों, एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि वो समय भी दूर नहीं जब चाइना इस तरीके के टेक्नोलॉजी के गैप को पूरा करने के लिए रशिया से सुखोई एस यू जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को भी परचेज करे। इससे पहले भी चाइना की तरफ़ से जब सुखोई 35 जैसे एयरक्राफ्टों को परचेज किया गया था, उसके पीछे असल कारण था एयरक्राफ्टों के नॉलेज को हासिल करना, साथ में इंजन के नॉलेज को हासिल करना। अब एक्सपर्ट का मानना है कि चाइना सुखोई 57 जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट को भी रशिया से हासिल करके इसका टेक्नोलॉजी को कॉपी करने का प्रयास करेगा ताकि अपने J-20 एयरक्राफ्टों को सुधारा जा सके। जबकि उन्हीं एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि चाइना के J-20 एयरक्राफ्टों के जो प्रॉब्लम है उसे फिक्स करना चाइना के लिए अब इतना आसान नहीं है, क्योंकि इसके डिज़ाइन और डेवलपमेंट इतना हद तक आगे बढ़ चुका है कि इसे रिवर्स करके चाइना इन मुश्किलों को सॉल्व नहीं कर पाएगा। पर दोस्तों, हँसी का बात तो ये है कि एक तरफ़ जहाँ पे J-20 के प्रॉब्लम ही चाइना के द्वारा सॉल्व नहीं हो रहा है तो वहीं पे अब चाइना के एक्सपर्टों के तरफ़ से ये भी दावा किया जा रहा है कि चाइना सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों के कंस्ट्रक्शन के तरफ़ आगे बढ़ रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि अगर एक fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट बनाते बनाते चाइना फ़ोर्थ जनरेशन में पहुँच गया है तो शायद सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्ट बनाते बनाते चाइना एटलीस्ट एक fifth generation के एयरक्राफ्ट बना ले। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।